Hi everyone, hope everybody is doing good. So आज है seventh of August and Monday का दिन, अभी 11:40 हो रहे हैं। वेल, मैंने मॉर्निंग में ट्रेड ली थी एंड मेरा आज मॉर्निंग में स्टॉप लॉस हिट हो चुका है एंड इसलिए अब मैं वीडियो बना रहा हूँ एंड अब मैं आगे कोई भी ट्रेड नहीं लेने वाला हूँ। वेल, आज का दिन अभी भी खत्म नहीं हुआ है, सिर्फ मॉर्निंग सेशन ही बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल था एंड डेफिनेटली जिन्होंने आज ट्रेड की होगी उनका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हुआ होगा, इस बात की तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है। सो, आज सबसे पहले मैं आपको अपनी एक बार पोजीशंस दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको अपने ट्रेड के बारे में लॉजिक समझाऊंगा। सो, ये मेरी पोजीशन है, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। सो, रिफ्रेश करके देखेंगे तो मैंने 19,550 का पुट ऑप्शन सेल किया था। ये मेरी पोजीशन आज लॉस में एग्जिट हुई है, जो 5945 का आज मैंने लॉस बुक किया है। वेल, इसका क्या लॉजिक है, क्यों मेरा लॉस बुक हुआ है? वेल, मैंने जो एग्जैक्टली फिफ्थ कैंडल है 935 की, जो एग्जैक्टली एंड, इसके एंड पे मैंने यहाँ पे 19,550 का पुट ऑप्शन सेल किया था। इसका लॉजिक क्या है? वेल, बहुत सिंपल था कि nifty अपने प्रीवियस हाई के ऊपर आज ओपन हुई थी एंड कंटिन्यूसली उस लेवल पे सपोर्ट ले रही थी। अगर आप देखेंगे तो फोर्थ कैंडल जो 930 की है उसने बहुत अच्छे से प्रीवियस डे हाई पे सपोर्ट लिया था एंड प्रीवियस डे हाई के साथ साथ यहाँ पे एक वीकली पिवट भी है जो वायलेट डॉटेड लाइन आप देख सकते हैं। ये दोनों चीजें, सो ये दोनों सपोर्ट एक साथ हैं, मतलब this will act as a very very important support and इसलिए इस लेवल पे एग्जैक्टली मैंने 935 की जो कैंडल है उसके एग्जैक्टली एंड पे जैसे ही मार्केट ने प्रीवियस हाई के ऊपर क्लोज किया, वीकली पिवट के ऊपर क्लोज किया, उसके साथ साथ जो डेली पिवट है, ये जो रेड डॉटेड लाइन है उसके ऊपर भी क्लोज किया। एग्जैक्टली इस कैंडल के एंड पे मैंने 19,550 का पुट ऑप्शन सेल किया था एंड यहाँ से मेरा व्यू था कि मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाएगी। वेल, मार्केट मेरी पोजीशन लेने जैसे ही मैंने ट्रेड ली थी उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली फॉल की थी एंड वापस से 955 की कैंडल ने एक सपोर्ट दिखाया था प्रीवियस हाई पे एंड कंटिन्यूसली ऊपर गई थी। बट अनफॉर्चुनेटली मेरा यहाँ पे जो टारगेट है वो बुक नहीं हुआ था, इसकी वजह से I was just holding to my trade and उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली रिवर्स होती है एंड अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। सो, अगर मैं आपको फिफ्थ कैंडल एक बार banknifty में भी दिखाऊं, सो आप banknifty में भी फिफ्थ कैंडल देखेंगे, वेल बहुत अच्छा एक सपोर्ट ले रही थी वो सीपीआर पे, 935 की कैंडल ने बहुत अच्छे से सीपीआर पे सपोर्ट लिया था एंड सिर्फ इसी लॉजिक की वजह से मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया था because nifty में previous high plus weekly pivot बहुत अच्छा सपोर्ट था, उसके साथ साथ banknifty में सीपीआर का सपोर्ट था एंड इसलिए मुझे यहाँ से कन्विक्शन थी कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकती है एंड ये एक हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप था। उसके बावजूद मार्केट ने यहाँ पे हमें धोखा दे दिया एंड यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट कर दिया। सो वेल nifty स्लाइटली नीचे आई थी, इसने स्लाइटली प्रीवियस डे जो लो है, प्रीवियस डे जो हाई है उसके नीचे क्लोज किया है एंड यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया। सो, मैं आपको एक बार ऑर्डर बुक लेके चलता हूँ। सो, यहाँ पे आप देखेंगे तो मैंने 75.1 का सेल किया था एंड 87 का मैंने स्टॉप लॉस रखा था। वेल, मैंने 89 का स्टॉप लॉस रखा था, लेकिन उसके बाद मैंने उसको ट्रेल करके 87 पे लेके आ गया था because यहाँ से अगर मार्केट ने प्रीवियस हाई ब्रेक किया है नीचे की तरफ एंड सीपीआर भी ब्रेक किया था नीचे की तरफ, then यहाँ से बहुत ज्यादा चांस था कि मार्केट फॉल करेगी एंड इसीलिए मैंने अपना जो स्टॉप लॉस है वो थोड़ा सा ट्रेल करके 89 से 87 पे लेके आ गया था। सो, यहाँ पे मुझे अराउंड 12 पॉइंट का लॉस हुआ है एंड उसके अगेंस्ट मैं टारगेट का वेट कर रहा था एटलीस्ट 30 पॉइंट्स का, लेकिन वो टारगेट मेरा बुक नहीं हो पाया, जिसकी वजह से मुझे यहाँ पे लॉस में अपनी ट्रेड काटनी पड़ी। वेल, यहाँ से अब अगर मैं आपको ऑनेस्टली बताऊँ ना, मैं आपको एक बार दोनों ही चार्ट दिखाता हूँ। तो यहाँ से इस लेवल से एक और नीचे की तरफ ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है, जहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में banknifty का चार्ट है। अगर banknifty अपना सीपीआर ब्रेक करता है नीचे की तरफ एंड nifty जो राइट हैंड साइड पे है अगर वो अपना प्रीवियस डे जो हाई है अगर वो ब्रेक करता है नीचे की तरफ, एक यहाँ पे शॉर्ट की ट्रेड भी ली जा सकती है। बट क्या यहाँ पे मैं अपनी एक शॉर्ट की ट्रेड लूंगा? वेल, बिल्कुल भी नहीं, बिकॉज मेरा बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल है। मार्केट कितनी भी, अगर मार्केट हजारों अपॉर्चुनिटीज भी दिखा दे तो भी I it doesn't really matter to me, because मेरा बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल है कि मैं एक दिन में सिर्फ एक ही ट्रेड लेता हूँ, रिगार्डलेस ऑफ प्रॉफिट हो लॉस हो, मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एक दिन में मैं एक ही ट्रेड लेता हूँ, उससे ज़्यादा मैं ट्रेड नहीं लेता। सो अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे टाइम तो सिर्फ 11:45 हो रहा है, मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। लेकिन अब मैं ऐसे प्रेशर में नहीं आऊंगा कि अभी तो पूरा दिन बाकी है एंड मैं बहुत ज़्यादा बोर हो रहा हूँ, इसलिए एक मैं ट्रेड ले लेता हूँ। वेल, बोरियत को काटने के लिए मैं ऐसे ट्रेड नहीं लूंगा, बिकॉज ये मैं प्योर business चला रहा हूँ एंड business के अकॉर्डिंगली कुछ रूल्स हैं जो हम फॉलो करते हैं, उस हिसाब से एक ट्रेड एक दिन, दैट्स इट। सो यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। सो अब यहाँ पे मैं अपना tradingview का चार्ट क्लोज कर दूंगा, अपना zerodha का अकाउंट क्लोज कर दूंगा एंड अब कल वापस आऊंगा मार्केट में एंड नई अपॉर्चुनिटीज फाइंड करूंगा। सो आई होप आपको समझ आ रहा हो मैं क्या बोल रहा हूँ। गाइज आपको भी ऐसे ही करना पड़ेगा। तो अगर आपको भी trading थोड़ा सा सीरियसली लेना है, आपको कुछ ऐसे सर्टेन रूल्स बनाने पड़ेंगे। Well it can be one trade a day और टू ट्रेड अ डे या थ्री ट्रेड अ डे। वो रूल्स वो, वो आपकी डिस्क्रिप्शन है कि आप कैसे रूल्स बनाते हैं। लेकिन अगर आपने फिक्स कर लिया कि आप रोज का दो ट्रेड से ज्यादा नहीं लेंगे, देन कुछ भी हो जाए आपको दो ट्रेड से ज्यादा नहीं लेना है। सो वेल आज जो मैंने ट्रेड लिया है वो मेरे जो 10 trading सेटअप्स हैं उसके अकॉर्डिंगली लिया है। बट वही है कि मार्केट ने यहाँ से स्लाइटली फॉलो हुई, जिसकी वजह से हमारा लॉस हिट हो गया। एंड जिनको भी मेरे 10 trading पैटर्न्स के कोर्स के बारे में जानना है तो आप या तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं, या आप मुझे इंस्टाग्राम हैंडल में पूछ सकते हैं, harshithbhardwaj उसका नाम है, या फिर मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है, उसमें अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। एंड एक बार आप मेरी ऐप डाउनलोड करके देख सकते हैं एंड अगर आपको उसका कंटेंट अच्छा लगता है, वर्थ लगता है, देन उसको आप डेफिनेटली ले भी सकते हैं। So that's it about the video today and thanks for listening with lots of patience.